इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Thilift 100 Injection विटामिन बी एक का पूरक है। इसका उपयोग विटामिन बी एक की कमी के उपचार में किया जाता है। यह एक महत्वपूर्ण पोषक तत्व है जो शरीर को विभिन्न कार्यों को करने में मदद करता है। यह खराब भूख, अल्सरेटिव कोलाइटिस और चल रहे दस्त सहित पाचन समस्याओं में भी मददगार हो सकता है। Thilift 100 Injection एक स्वास्थ्य देखभाल पेशेवर की देखरेख में दिया जाता है और इसे स्वयं प्रशासित नहीं किया जाना चाहिए। इसका अधिक से अधिक लाभ पाने के लिए आपको इसका नियमित रूप से सेवन करना चाहिए। यह दवा उपचार के एक संपूर्ण कार्यक्रम का केवल एक हिस्सा हो सकती है जिसमें आपके आहार में परिवर्तन करना और कैल्शियम और विटामिन की खुराक लेना भी शामिल है। Thilift 100 Injection से कुछ सामान्य दुष्प्रभाव हो सकते हैं, जैसे इंजेक्शन वाली जगह पर प्रतिक्रिया, त्वचा में जलन, खांसी और रक्तचाप में कमी। इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको दिल, किडनी या लीवर की कोई बीमारी है। कुछ अन्य दवाएं विटामिन के अवशोषण को कम कर सकती हैं, इसलिए अपने चिकित्सक को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप सुरक्षित हैं, यह सुनिश्चित करने के लिए ले रहे हैं। कोई अन्य विटामिन सप्लीमेंट लेने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह लेना महत्वपूर्ण है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।